अब क्या कहे रहे यार इसकी हालत देखकर तो कोई भी हमें पकड़ लेगा कि हम इसका एक्सिदेंट करके आएं आसानी से पकड़े जाएंगे हम सब इपेश कुछ कर यार उन तक जाने की कोई जरुत नहीं है और हम वो सारे सबूत मिटा देंगे जो हमें गुनेगार सबिक करता और पहला सबूत है ये कार मिटा देंगे हम इसे लेकिन अगर कल को तुमारे डैड ने सकार के बारे में पूछा तो क्या तो मैं डैड से कह दूँगा कि कार चोरी हो गई या फिर कोई और बहाना बोलती लेकिन इस वक्त इसकार का मिटना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर ये कार सलामत रही ना तो फ मिटना बहुत जरूरी हो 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 ज झाल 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 तेरी इतनी भी आउकात नहीं कि तु हम पर उगली उटा सके या अपने पती को जाकर बचा और अगर नहीं बचा सकती तु मर जा उसके साथ जल दी पेश इस से तहली की बात आगे बढ़े जल निकलते हैं कि यह दी पेश कहां था यर तु हमें यह पार्टी में बुलाया और खुद गायब हो गया देखना शादी हुई नहीं और यह हाल है शादी के बाद तो पता ही नहीं जिलेगा कुब इसकी शकल मिल जाए देखने को यह पार्टी बाती ना सब खतम हो गई है यह बॉज बसती है आशो अराम सब खतम हो जो तुम्हारे लिए भी और मेरे लिए क्या हुआ तू ऐसे क्यूं बोल रहा है तेरी शादी कैंसल हो गई क्या अभी तक तो कैंसल नहीं होई लेकिन अगर एक मिनट और में उस अवेली में रुख जाता ना तो इस नौबत को आने में भी देर नहीं लगती हफते भर पहले वाली रात याद है ना तुम दोनों को ये किसमत भी क्या खेल खेलती है ना किसी जाहिल गवार को मैं अपनी गाड़ी से उड़ाता हूँ और वो ही जाहिल गवार मेरा ही साला निकलता है और ऐसा साला जो घर के सबी लोगों का लाड़ला है और सभी के सभी घरवाले ना उसके गुनेगार को सलाकों के पीछे बेजने के लिए बेताब हैं और उसकी पीपी जो उस रात वहाँ पर थी वो मुझे पहचान चुकी है ऐसे मैं मैं क्या करूँ हाँ कुछ भी सिवाए इस तरह भागने के मतलब जाओ और उस लड़की का मूँ बन करवाओ साम दाम दंड भेत किसी भी तरह से बिल्कुल यही एक रास्ता है दिपेश तू उस घर का दामाद है तू अपनी पहुचका और जरूरत पड़े तो अपने पापा की पहुचका फाइड आउट है हाँ लेकिन तुझे यह अभी और इसी वक्त करना होगा इससे पहले कि वो लड़की वहाँ कुछ तमाशा खड़ा करें तू जाकर उसकी जुबान पर ताला लगा दे